Class 5 Hindi, Lesson No. 2, छोटा जादूगर कार्निवल के मैदान में बिजली जगमगा रहे थे, हसी और विनोत का कलनाद गूंज रहा था मैं खड़ा था उस छोटे फुर्वारे के पास, जहां एक लड़का चुपचा शर्बत पीने वालों को देख रहा था उसके गले में पटे कुर्टे के ऊपर से एक मोटी सी सूथ की रसी पड़ी थी और जेव में कुछ ताश के पत्ते थे उसके मूँ पर गंबीर विशाद के साथ धैरी की रेखा थी, मैं उसकी ओर न जाने क्यों आकरशित हुआ मैंने उससे पूछा, क्यों जी, तुमने इसमें क्या देखा मैंने सब देखा है, यहां चूडी फेटते हैं, खिलोने पर निशाना लगाते हैं, तीव से नंबर छेटते हैं मुझे तो खिलोनों पर निशाना लगाना अच्छा मालूम हुआ जादूगर तो बिलकुल निकम्मा है, उससे अच्छा तो ताश का खेल मैं ही दिखा सकता हूँ लड़के ने बड़े विश्वा से कहा, उसकी वानी में कहीं बनावट न थी मैंने पूछा, और उस पर्दे के पीछे क्या है, वहां तुम गए थे? उसने कहा, नहीं, वहां मैं ना जा सका, टिकेट लगता है मैंने कहा, तो चलो, मैं तुम्हें वहां ले चलता हूँ उसने कहा, वहां जाकर क्या किजिएगा, चलिए, इशाना लगाया जाए मैंने उस से सहमत होकर कहा, तो चलो, पेले शर्बत पी लिया जाए उसने स्विकार सूचक सिर्ख ला दिया राह में मैंने उससे पूछा तुम्हारे घर में कौन-कौन है मा और बाबुजी बाबुजी देश के खाते जेल में है और मा बिमार है लोगों को तमाशा दिखा कर मैं मा की दवा करता हूँ और अपना पेट भी भरता हूँ वे पक्का निशाने बास था खेल खेलते समय उसकी कोई छूड़ी खाली नहीं गई देखने वाले दंग रह गए उसने बारा खिलोनों को बटोर लिया बाबुजी आपको तमाशा दिखाऊंगा इतना कहकर वे नौद हो गया मैं घूमकर आया तो किसी ने अकस्माद हौले से पुकारा बाबुजी मैंने पूछा कौन है इसने कहा मैं हूँ छोटा जादोगर हाथ में चार खाने की खानी का जोला साफ चांगिया और आदी बाहों का कुटा सिर्पर मैला रुमार सूद की रसी से बना था मस्तानी चाल में जूमता हुआ कहने लगा बाबुजी नमस्ते आज कहिए तो खेल दिखाओं तभी मेरी श्रीमती जी ने कहा दिखलाओ जी बला कुछ मन तो पहले उस दिन कार्णिवर के सभी खिलाओं ने उसके खेल में अपना अभिने करने लगे भालू अपने बीवी को मनाने लगा बिल्ली रूप में लगी चेडिया का ब्या हुआ ताश के सब पत्ते लाल हुए फिर सब काले हो गए लट्टू अपने आप नाच रहे थे श्रीमती जी ने भीरे से उसे एक रुपया दे दिया वै उचल पड़ा मैंने कहा लड़के छोटा जादुगर कहिए यही मेरा नाम है इसी से मेरी जीविका है वै नमस्कार करके चला गया फिर एक दिन मैंने उसे एक जोपड़ी के पास कंबर तंदे पर डाले खड़े देखा पूशने पर उसने उत्तर दिया मा को अस्पताल वालों ने निकाल दिया जोपड़ी में देखा तो एक स्प्री चिथडू से लदी हुई काप रही थी छोटे जादुगर ने कंबल उपर से डाल कर उसके शरीर से चिपटते हुए कहा मा मेरी आखों से आसु निकल पड़े दिसंबर में बड़े दिन की छुटी बीच चले थी उस छोटे जादुगर को फिर से देखने की इच्छा हुई दस बच्चु के थे मैंने निर्मल धूप में चड़क के किनारे एक कपड़े पर छोटे जादुगर का रंग मंच दिखा तमाशा हुआ परन्तु जादुगर की वाणी में प्रसन्नता नहीं थी मैंने उसकी पी थप थपाते हुए पुँचा आज खेल जमा नहीं खड़ी समीब है मैंने क्रोज से कहा तब भी तुम खेल दिखाने चले आए उसने कहा क्यों ना आता मोटर में बिठा कर मैं तुरंत उसे उसकी जोपडी के ओर ले गया उसके अंदर पहुशते ही मा के मूँ से बे निकल कर रह गया उसके दुर्बल हाथ उठकर गिर गये जादुगर उससे लिपटकर रोने लगा उस उजवल धूप में पूरा संसाथ जैसे जादु साथ मेरे चारो और नित्य करने लगा वीडियो लंबा होने के कारण इस लेसन के प्रश्ण उत्तर अलग से अपलोड किये जाएंगे और उसका लिंक निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो कृप्या लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए